यूपी के Kannauj जिले में एक युवती ने भाजपा नेता और उसके साथी पर एक साल तक दुष्कर्म करने का आरोप लगाया है। इस युवती का कहना है कि आरोपी पहले उसके घर में घुसा और फिर कोल्ड ड्रिंक में नशीला पदार्थ पिलाया और फिर उसके साथ दुष्कर्म कर उसकी अश्लील वीडियो बना डाली।
यहाँ मैच देखने आए थे, भैया मेरे थे नहीं, पापा भी घर पे नहीं थे, मम्मी दुकान पे बैठी थी और कोल्ड ड्रिंक में नशे की दवा खिला के मेरे साथ गंदे काम किए और वीडियो बनाया मेरा। और अगले दिन हमसे बोला कि अगर किसी को बताया तो नेट पे डाल देंगे। फिर रोज़ मेरे साथ वही काम किया।
भाजपा नेता एक साल तक अश्लील वीडियो को इंटरनेट पर डालने की धमकी देकर युवती के साथ एक साल तक दुष्कर्म करता रहा। युवती ने अपने ऊपर हो रहे अत्याचार की कहानी अपनी मां को बताई, जिसके बाद पीड़ित ने पुलिस के पास जाकर न्याय की गुहार लगाई, जहां एसपी के आदेश के बाद भाजपा नेता सहित दो लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है।
एक लड़की अभी अपनी माता के साथ प्रस्तुत हुई थी तो उसने आरोप लगाया था कि किसी लड़के ने उसका वीडियो बना लिया है और उसका यौन शोषण कर रहा था। तो उसके प्रार्थना पत्र पर मेरे द्वारा एफआईआर दर्ज करके विवेचना कराए जाने का आदेश दे दिया गया।
फिलहाल पुलिस ने पीड़िता की शिकायत पर मामला दर्ज कर लिया है और मामले की जांच में जुट गई है। Punjab Kesari Tv के लिए Kannauj से नित्य मिश्रा की रिपोर्ट।